अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं Faid Malik और आप देख रहे हैं Islami Akhlaq। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल का जो आइकन है उसको दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
आज की इस वीडियो में आप लोगों को कुरान पाक की कुछ ऐसी आयतों के बारे में बताने वाला हूँ जिनके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, और इंशाअल्लाह इन आयत को पढ़ने से, इनकी तिलावत करने से आप जो भी बात मुंह से निकालेंगे, अल्लाह पाक से जो कुछ मांगेंगे, अल्लाह पाक आपकी हर ख्वाहिश और हाजत को पूरा फरमा देगा। दोस्तों, इंसानी ज़िंदगी का असल मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इंसानों की खिदमत करना है। इसी से बंदे को रब मिल जाता है और अल्लाह ताला की रज़ा के साथ इंसानों की दुआएं भी हासिल हो जाती हैं और यही दुआ बंदे को रब की रज़ा दिलवा देती है। जैसा कि आप सब जानते हैं, तमन्नाएं, ख्वाहिशें हर इंसान के अंदर बसती हैं। हर इंसान कोई ना कोई ख्वाहिश लेकर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होता है। जैसा कि आप सबको पता है, कोई इंसान चाहता है कि वो दौलतमंद हो जाए, कोई चाहता है कि उसके पास गाड़ी बंगला आ जाए, कोई अपनी पसंद की शादी करना चाहता है, कोई अपनी मोहब्बत को लेकर इस वजह से परेशान है कि उसकी मोहब्बत उसे मिल जाए। यानी कि हर इंसान किसी न किसी ख्वाहिशों में ज़रूर मुब्तला है। याद रखें, दुनिया के हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो तरक्की करे, कामयाब ज़िंदगी गुजारे और दुनिया वालों के लिए एक मिसाल बने, ताकि दुनिया के लोग कहें इस आदमी ने तो बड़ा काम कर दिखाया। लेकिन बदकिस्मती से हर इंसान कामयाबी के शॉर्टकट की तलाश में रहता है। उसकी ख्वाहिश होती है कि वो बगैर कुछ किए, बगैर किसी मेहनत के बस रातों रात कामयाब हो जाए और अपने मकसद में कामयाब हो जाए। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं होता। हर कामयाब इंसान की ज़िंदगी को देखेंगे तो हमें पता चलता है कि दुनिया के कामयाब इंसानों ने कभी शॉर्टकट से कामयाबी हासिल नहीं की और ना ही वो सोने का चमचा मुंह में लेकर पैदा हुए। आज दुनिया के टॉप लोगों को आप लोग देख लें, कामयाब लोगों को देख लें, तो आपको पता लगेगा कि उन्होंने किस तरह अपने मकसद में कामयाबी हासिल की। दिन रात एक करके फिर कहीं जाकर वो इज़्ज़त और मर्तबे के उस मकाम पर पहुँचे और फिर दुनिया की आला तरीन शख्सियत में उनका नाम आया। तो आज मैं आप लोगों को कुरान पाक की जिन आयत के बारे में बताने वाला हूँ, ये आयत आपको हर मकसद में कामयाबी दिला देगी। आप जैसा चाहेंगे इंशाअल्लाह वैसा ही होगा और जिस चीज़ की आप तमन्ना करेंगे अल्लाह पाक आपको वो ज़रूर अता फरमा देगा। दोस्तों, अपने अमल की तरफ बढ़ते हैं कि जो अमल आप लोगों ने करना है वो किस तरह से करना है कि सबसे पहले आपने पाक साफ़ हो जाना है, वज़ू कर लेना है, साफ़ सुथरे कपड़े पहन लेने हैं और उसके बाद कुरान पाक को खोल लेना है।
कुरान पाक को खोलने के बाद आपने सबसे पहले क्या करना है कि दरूद पाक पढ़ना है। उसके बाद सूरह हदीद की पहली दस आयतों की तिलावत आपने करनी है और उसके बाद सूरह हश्र की आखिरी दस आयतों की आपने तिलावत करनी है। दिन में आपने सिर्फ एक बार ये अमल करना है। जब भी आपको किसी चीज़ की ज़रूरत हो, आपको अपने मकसद में कामयाबी चाहिए हो, किसी भी बात को पूरा होते हुए देखना चाहते हो, तो आप ये अमल कर लिया करें। इंशाअल्लाह कुरान पाक की इन दो सूरतों की जो दस दस आयतें हैं, इनमें इतनी ताकत है, इतनी फजीलत है कि अल्लाह पाक के फजल करम से जो आप अल्लाह पाक से मांगेंगे, अल्लाह ताला कबूल फरमाकर आपको वो अता फरमा देगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि इन आयतों को पढ़ने से, इनकी तिलावत करने से अगर आप चाहें तो मुर्दे को भी ज़िंदा करवा सकते हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि इन आयतों में कितनी फजीलत, कितनी ताकत रखी गई है। अगर आप अपने किसी भी मकसद को लेकर परेशान हैं तो आपको परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। आज ही कुरान पाक को खोलिए और इन आयतों की तिलावत करके अल्लाह पाक से दुआ मांगिए, इंशाअल्लाह आपको अपने हर मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। इस वीडियो को अपने तमाम दूसरे दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें ताकि आपके साथ साथ उनको भी फ़ायदा हासिल होता रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।